मिस्र की राजधानी काहिरा में स्थित गीजा का महान पिरामिड एक बेहद ही प्राचीन और ऐतिहासिक स्मारक है, जो दुनिया के सात अजूबों में से एक है। प्रसिद्ध नील नदी के किनारे पर बना हुआ यह पिरामिड बड़ी संख्या में पर्यटकों को अपनी ओर लुभाता है। इस पिरामिड को खुफू का पिरामिड और ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा के नाम से भी जाना जाता है। कहा जाता है कि मिस्र के महान राजा खुफू की मौत के बाद उनके शव को इसी पिरामिड में दफनाया गया था और सिर्फ वही नहीं बल्कि उनके बाद हुए अन्य राजाओं के शवों को भी उनके आभूषण और अन्य चीजों के साथ इसी पिरामिड में दफनाया गया था। आपको जानकर हैरानी होगी कि करीब चौदह एकड़ में फैला यह विशाल पिरामिड आज भी उसी स्थिति में है जैसा इसे बनाया गया था। सदियों से यह पिरामिड अपनी खूबसूरती से दुनिया भर के पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करता रहा है। तो आपको भी जीवन में एक बार यहां घूमने जरूर जाना चाहिए। आइए जानते हैं इस पिरामिड के बारे में कुछ खास बातें। कहा जाता है कि गीजा के महान पिरामिड का निर्माण लगभग 4580 साल पहले किया गया था। माना जाता है कि इसे बनाने में तेईस साल का लंबा वक्त लगा था और इसे बनाने के लिए एक लाख मजदूरों ने काम किया था। यह ग्रेट पिरामिड विशेष प्रकार के चूना पत्थरों से बना हुआ है और इसका वजन करीब 5.5 अरब किलो माना जाता है। इस पिरामिड की ऊंचाई 450 फीट है। आपको जानकर हैरानी होगी कि यह ऐतिहासिक पिरामिड वर्ष 1311 तक दुनिया की सबसे ऊंची इमारत के रूप में मशहूर रहा है। कहा जाता है कि गीजा का पिरामिड अंदर से किसी भूल भुलैया की तरह है और यह अंदर से इतना बड़ा है कि अगर कोई व्यक्ति पहली बार इसके अंदर जाता है या इसके बारे में नहीं जानता है तो वह फंस सकता है। उसे समझ में नहीं आएगा कि बाहर कैसे निकलें। गीजा के पिरामिड परिसर के आसपास में घूमने लायक और भी कई प्रमुख पर्यटन और आकर्षण स्थल हैं। इसमें solar boat museum, pyramid of Khafre या चीफ्रेन का पिरामिड, पिरामिड ऑफ मेनकौरे आदि शामिल हैं। ये सभी जगहें भी पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र बनी हुई हैं। मिस्र देश की mummy के बारे में आपने जरूर सुना होगा या इनसे जुड़ी कई फिल्में देखी होंगी। egypt के पिरामिडों में दफन ये mummy कई रहस्यों को अपने भीतर समेटे हैं। इसी कड़ी में आज हम जानेंगे इन रहस्यमयी मम्मियों के बारे में, जिन्हें लेकर कई अजीब और गरीब दावे किए जाते हैं। मिस्र के फराओं को कौन नहीं जानता। ये प्राचीन समय में अपने जीवन का संबंध तितली के साथ कर देखते थे। जिस प्रकार एक तितली जन्म के समय निद्रा के दौरान एक कोकून में रहती है, उसके बाद उठने पर वह तितली बनती है, ठीक उसी प्रकार से फराओ मरने के बाद एक विशेष प्रकार का लेप लगाकर और कोकून की तरह पट्टी बांधकर ताबूत में बंद हो जाते थे। उनका मानना था कि तितली की तरह ही उनके जीवन की एक नई शुरुआत होगी। आज egypt की mummy विश्व भर में लोकप्रिय हैं। ये mummy उन्हीं फराओं की हैं। फराओ एक उपाधि थी जो कि धार्मिक और राजनीतिक नेताओं को दी जाती थी। इनकी लाश को ताबूत में बंद करके पिरामिड में दफनाया जाता था। इसी वजह से मिस्र के कई महान राजाओं और गुरुओं को ममीफिकेशन करके रखा गया।
मिस्र की सभी ममियों को पिरामिड में रखा गया था। उस दौरान प्राचीन मिस्र के लोगों का मानना था कि पिरामिड एकमात्र ऐसा क्षेत्र है जिसके सभी कोण एक बराबर होते हैं। इस कारण एक खास तरह की ऊर्जा इस क्षेत्र में आती है जो इन ममियों को सलामत रखती है। हालांकि जितनी जिज्ञासा पुरातत्वविदों को किंग तूतनखामेन की mummy को लेकर है, उतना शायद ही किसी और से होगी। रिसर्च में इस बात का पता चला है कि किंग तूतनखामेन मात्र नौ वर्ष की उम्र में ही राजा बन गए थे और उनकी मृत्यु 19 साल की उम्र में हुई। उनकी गिनती गिने चुने कुछ सम्राटों में की जाती है जिन्हें मिस्रवासी देवता मानते थे। तूतनखामेन की mummy को साल उन्नीस सौ उनतीस में ब्रिटिश पुरातत्ववेत्ता हॉवर्ड कार्टर ने ढूंढा था। कई मान्यताएं कहती हैं कि जिस किसी ने भी इन ममियों को छेड़ने की कोशिश की, उनकी रहस्यमयी ढंग से मौत हो गई। इसी वजह से तूतनखामेन का जब मकबरा ढूंढा गया था, उस दौरान भी कई लोग डरे हुए थे। स्थानीय लोगों की माने तो मिस्र के इन पिरामिडों के पास रात के समय कई ममियां घूमती हैं। यही नहीं, कई लोग तो इस बात का भी दावा करते हैं कि उन्होंने रात के समय किंग तूतनखामेन की आत्मा को भटकते हुए देखा है। हालांकि उनकी इन बातों में कितनी सच्चाई है ये कोई नहीं जानता है। मिस्र की mummy से जुड़े ऐसे कई रहस्य हैं जिन्हें अब तक सुलझाया नहीं जा सका है। क्या आप मिस्र जाना चाहते हैं? कमेंट में जरूर बताएं।